क्लास में बहुत सारे जिक्रे हुए थे, साइंस अन टेक्नलोजिक का, करेक्ट, उसमें हम लोग क्या क्या बात नहीं किये थे, लो अर्थ अर्विट का बात हुआ थे, इस क्लास में, हाई अर्थ अर्विट का बात हुआ था, जब हाई अर्थ अर्विट का बात हुआ था, त लेके तुहार दो जंगां उसके बीच में ने बहुत कुछ पढ़ा था उसमें किया था उसका अचीमेंट के ऑभ अधी स्प्रेस स्पेसल को मैं जयाना था यूफ के से अधिन्सेटा यूजा ड़ीता है का शहें जग्षात इस जपनिस समझ के बात को तो आब किरास किचेंगे अब जानते हैं तोड़ा इसरो के बारे में तेक है जिसको कहते हैं इंडियन Space Research Organization यह क्या है यह हमारा भारत का Space Agency है ठीक है इसरो is the Space Agency of the Government of India headquarter in Bangalore बैंगलोर में इसका headquarter है एधि में बैंगलोर का बात करूँ तुम्हारे information के लिए बब एक चीद तुम्हारे information के लिए में बता जाना चाहता हूं एधि तुम पहले लांगेटिवटीट इसलिए तुम्हारा लॉंगेटिवट्वटिवट जायेगा वहिं बैंगलोर में भी जाएगा देख संग यहां पर कोई भी तुम्हां लेटीटू देखो 76 और 80 यानि की बीच में लगबग तुम माल हो कि 77 ये खीचो के तुम देखो लेट से 77 खीचो गेट बैंगलोर बैंगलोर तुमको मिल जाएगा कहां मिलेगा बैंगलोर जदा दिखाओ करनाटाका में बैंगलोर कहां पर है द यह बचलों करने भैब कर दोता है माश समय बचलों इन बना पता थो पूचछ ओया शिर्गी क्या है गटार्में जालाइखि एक अखांते पिर से उक्डिश निदीजा को समझो यह श्माज्य गहें है कि उत्तलर दिखाऊ इन।ती नगटाइज स पर स्पेस साइंस रिसर्च और प्लानेटरी एक्स्पोडेशन यह जो प्लानेट का जानने का जिग्यासा इच्छा है जो आड़े बटा से सुरू हो चुका कब उसको हम पूड़ा कर से दिस बीटी आफ इस रहा है बहुत अच्छा कामा काम किया है अभी गर्व होगा तुमक प्राइम मिनिश्टर आफ इंडिया को यही कारण है जब हमारा सक्सेस्फुल नहीं हुआ तो उसकी चेर्मान जब रहे हैं तो मोदी जी गला मिल गया उससे और मेटिया के सामने आ गये के फोटोच कानेश के लिए भाई गला मिला थे तो आप पीछे मिल सकते थे यह मैं उस समय भी तंज किसा था उस क्लास में भी क्योंकि टॉपिक ही ऐसा है बात समझो तो अब इसका ओर्गनाइशन सेटप देख लो कि ओर्गनाइशन कैसे हैं देखो प्राइम मिनिस्टर के अंदर इस्पेस कमिशन होता है उसके बाद तुम्हारा डिपार्टमेंट अब अब तुम्हारा कमर्शियल आम होता है बाबु इसग्रों बाकी कंट्री का भी लाउंज करता है कि नहीं करता है सेटफलाइट और कमर्शियल एक्टिविटी भी प्रफॉर्म करता है जो किस और करनाइशन इसको आगे बढ़ाता है उसी को अंत्रिक्स कहते है इसीने 1 बाहर से आएगा बाहर का सेटलाइट छोड़ेगा तो पैसा कमाई होगा पैसा कमाई होगा तो हम अपना इस टेक्नोलोजी पे काम करेंगे उससे और गेटिंग मी तो अंत्रिक्स क्या है कोमर्शियल आम है किसका इसरो का तो इसका एक है और जिपार्टमेंट अब इस्पेस स कमिशन का भी होता है बताएंगे थोड़ी तर में इस्पेस कमिशन के अंदर क्या होता है और ये डायरेक्ट जो हैराकी में जो टॉप पे बठा हुआ है वो प्राइम मिनिस्टर है बाइडिफॉर्ट बाइवर्चु क्यों वो इतना बड़ा गदी है वो गदी पर जाते ही है ये बाइडिफॉर्ट समीधानिक हम लोगों प्रोविजन मिलता है जैसे प्रेजिदेंट तुम्हारा डिफेंस का सबसे होता है जानते हो निजानते हो चलो आगे देखो तो अंत्रिक्स सबी जस्ट बोले है जो अंत्रिक्स कोर्परेशन लिमिटेड है इस अ होली कमपनी है इंडियन गौर्मेन का कमपणी जो कि पुरीत ट्रिके से डेपार्टमेट के अंधर रहता है धो ही पहला चले बढ़ क्यों क्यों कुम्कि इच्ञाल आम है तो डिपार्टमेश का भी देखेगा फ्यृट कहने का मतलब यह हुँआ अंत्रिक्स कोर्परेशल लिमि करे समझे नमबर वान टेक्निकल कंसल्टेंशी सर्वीस हो और टेक्नोजी ट्रांसफर करे डेपलोप इस रोड़ोप किया है कोई दूसरा खरीदना चाहता है तो उसको बेश सकता वहां से पैसा लाएगा फिर अपने रिसर्च एंड डेपलोप्मेंट में करेगा समझ गये य क्योंकि इंडिया से छोड़ना बहुत सस्ता होता है इसलिए बहुत सारे कंट्री क्या करते ही इंडिया में फिर फार करते है इसलिए हरी कोटा से छोड़ दिया जाए जास अंद्रप्रदेश से क्यों सस्ता में चुट जाएगा और बाकी अपने जगा चोड़ोगे तो बह कर्माने का तरीका हुआ यह है। As the commercial and marketing arm of ISRO, Antrix is engaged in providing space products and service to international customers worldwide. बोल तो दिये है तुमको, कि चुकि यह marketing arm है इसका, commercial arm है, तो इसलिए यह worldwide भी मिला रहता है, और वोल्ड से भी तुम्हारा demand आता है, कि सर आपके बेस से थरा छोड़ देते, ज्यादा बेटर होता, सस्ता होता है, बोला आई आई, इसी दिन का ते इंदेजारत आई, और इसे ग्लोबल ब्रैंडिंग होगा, ब्रैंडिंग हुआ ने, 104 से लाइट जब हम सोड़े थे एक बार में, तो कितना ब्रैंड हुआ था, और इंडिया में कम दिखाया गया, बाहर जाता दिखाया गया, अम BBC का न्यूज बैटके देख रहे थे उसमें, जब प्रेस किया था, क्यूँ बहुत बड़ा चीज है ना, हमारा इंडिया में तो क्या है, सब तो hero, heroine को ही देखना पसंद करते हैं, इतना बरा अचीवमेंट हो रहा है यूजरों का, हलां कि अब TV ने बहुँ संसिटाइस कर दिया है, पहले के तुल्ला में, पहले तो पाब दो एक हुचीज तो, यह किर्केट एक तुम्हारा Bollywood, Bollywood, या तो सारुकान, या तो सचिंत अधूर करते, वो उससे भी उपर दुनिया है, मोधी जी आये तो पॉलिटिक्स को चेंच कर दिये, मोधी जी ने पॉलिटिकस को पुरा चेंच कर दिया, मैं बतार गरा ओं तुम लोग को, मोदी जी को अकेला क्रेडिट जाता है कि यूद के बीच में politics का जो क्रेज लाए ना मोदी जी पूरा सुले जाता है तो कोई लोग को इंट्रेस्ट नहीं था पाइड है लोग को इंट्रेस्ट नहीं था politics मोदी जी का जो campaign हुआ है 24 इसे बहुत लीडर लोग जन्ग में है और यह potential leader बनेंगे आने वाले समय में बड़े बड़े लीडर बनके जाएंगे देखते रहा है चीक है उसका इस्पेस कमिशन जो बोले ना कि Department of Space से उसके उपर इस्पेस कम program of India जितने भी आमारे इस्पेस प्रोग्राम होता है भारत में यह कमिशन देखता है उसी इसको और इसमें बवो सब सीनियर सीबिल सर्मेंट होते हैं वही तो बोल रहा है एक आइस नहीं सकता है यही बोल रहा था और कौन से सीनियर होते है तो प्रिंसिबल सेक्रेटरी और भी बहुत सरे तुम्हारे जो प्रोमिनेंट सिविल सर्वेंट है वो सम मेंबर रहते हैं स्पेस कमिशन का क्यूं क्यूंकि उन्हों को पता है बहुत जरूरी है ना उसमें एक्सपिरियेंस ब्रेंच चाहिए मेनेजमेंट करने वाला ब्रेंच चाहिए तो सभी रहेंगे और इसको भी देखो जैंकि ता कि कुडा साइन टेकोनोजिक यह चेर्म। क्लेक्टर होगा तो टेकनिकल चीज नहीं जान पाएगा कि कल्चर होता है और पर्लेंट को दिफेंट यहीं सब चीज में रखते ही है टीचेर म Common Ha कि पेटा यहां परोड़ में प्रोजेंट को तो कई हानी नहीं मिला तो यायां सब्सक्रण、 यलॉरो का 씨यड मेन इसलिए ताकि ये बीच में इसलिए उसको चैर्मन दिया गया है सम大कार इसलिए दिश पेंच आद्वाकर मिनिस्टर और इस पेस केंच सHz को देख न और आल मिनिश्टर को क्या करना एडवाइज देना क्या करें सर यह वो इसलिए देख रहे हो चंद्रयान वाला जो हुआ था तो प्राइम मिनिश्टर कितने एक्टिव थे यही रिजन है एक तुम्हारा Bikram Sarabhai Space Center समोजे Bikram Sarabhai बहुत बारा नाम है जिन्होंी महें जिनके जाद जहर से इस रही इतना ऊपर पहुंचा है हम लोग इतना ओपर गय है इनको ट्रिभ्यूट देने के लिए इंके नां पर तुम्हारा इस CENTER समझे बात को तो भीक्रम सराभाई Space Center देखो तो भीक्रम सराभाई Space Center is the main center of ISRO responsible for the design and development of launch vehicle technology देखो जितने भी launch vehicle होते हैं I repeat launch vehicle यानि कि rocket satellite का बात नहीं है जितने भी तो मारे जो rocket होते हैं या launch pad होते हैं या launch technology होते है launch vehicle technology होते हैं सबीचीज वहां पी design होता है कहां पे बिक्रम सराबाई स्पेस सेंटर में समझे आव वहीं पे डिजाइन डैवलोप्मेंट सभी चीज होते हैं I repeat satellite का नहीं किसका launch vehicle that is your rocket समझे ना और इस center में क्या होता है इस center में बहुत सारे चीज होते जूसे design होते है manufacturing होते क्यानी क्या द्जलाइक जर ठेशक मोता है अग्जग के दिदियार करने के लिए एक आप जो मेजर प्र consecutive सारा वाई इस सेंटर में होता है उसमें पोलर सेंटलाइट लाइट लॉट से रिलेटेट होगा वह ची तिक है और रोहीनिस वाड़ीं साउंडिंग डॉकेट्स इसके बारे मैं बताूंगा कुछ दिर में तुमको तिक है उसका बाट डेवलोपमेंट अब स्टेलाइट लांच वेकर जी ऐसल्वी मैक 3 मैक 2 भी था मैक 1 भी था तो मैक 3 मैक 2 क्या है बताएंगे अभी थोड़ी दिर में और रियूजबल लॉंच वेकर यहीं तो है सबसे पहले ऐसबसे आपकली एलन मस्का यहीं बाजी मार लिया था जी यहाँ थी देखो होता क्या है तुम समझो की वी हांच तो काट लॉकिट कि आपि अथकि श्टयलाइट यहां उड़ गय तो यह जाके इस पेस में खतम हो जाता है या फिर वहां डेवरीज बनकर रहा जाता है कौन लाउंच वैकल लेट इस रॉक है तो इलन मस्क जो है तुम्हारा इसने नया तरकिफ लाया और प्राइवेट है ये सब खुद का दिमाग है उसका इसने क्या किया एक यह अपने आप में आया आया है यह तो अब रॉकेट को बनाने बहुत पैसा लगता है ना अब सट्राइट को छोड़ने के लिए रॉकेट बनाओ और फिर बरबाद हो गया तुम्हारा और नीचे लाएगा तो फिर रियूज वोका तो ज्यादा बेटर है ना इसलिए बोल गया यह फिर उस पेसल्गेड़ेश बन करें जाएगा वह ग्रापिटी सब्सक्राइगा एक दुम्हारा विक्रम सारभाई इस पेस सेंटर होता है यहां पर क्या-क्या होता मैं फिर से रिपीट कर दूंह पोलर सेट्लायट लाउंज वैकल का प्रोग्राम्स होता है जियो सेंकरना सेटलाइट लांच वेकल जिसको जी एसल भी बोलते हैं आगे देखोगे तो यहां यहीं पर जी एसल भी मैक ट्री का भी डेपलोप्मेंट हुआ था रोहिनी साउंडिंग रॉकेट्स का भी है रियूजबल लांच वेकल भी है एर ब्रेदिंग प्रोपल्सन में और भी बहुत सारे क्रिटिकल टेक्नोजी सब्व है अब यह जो हैवी सब्द है यह थोरी दिर्में में बताऊंगा यह क्या होते हैं रोहिनी साउंडिंग रॉकेट्स एसेट्रा तो समझें कि इंपॉर्टेंस सेंटर अफ इज्रो में एक तुम्हारा विक्रम आप देखो साउंडिंग रॉकेट्स अब बोले ना भी रोहिनी रोहिनी का बात किये थे ना रोहिनी साउंडिंग रॉकेट्स उस पे पहला वाला तो आप देखो यह साउंडिंग रॉकेट्स क्या होता इसका मतलब क्या है इसका मतलब तुमको समझना होगा कि इस मतलब क्या बाव फिव जो है जो फिवल है फिवल मतलब क्या कि जैसे पैट्रोल क्या फिवल हुआ जब इस्टार्ट करोगे गाड तो फिवल देते हो उसमें तब चलता है वो लिकुड में रहता है तो यह तुम्हारा जो सॉंडिंग रॉकेट से यह क्या है solid प्रॉपलेंट और के सॉलिट फ्यूर्ट्व तुमारा राखरेट्स जलेगा उपर जाएगा साटलाइट को लॉज़ करने वाला वह सॉलिट फ्यूर्टर पर डिपेड़ा ता है समझे ए solid fuel मतलब क्या petrol liquid fuel है तिस solid form में होतो होपसो समझ में आगे आओगा देखो यानि कि sounding rockets these rockets are solid propellant यानि कि solid fuel rockets used for studying the upper atmosphere and weather यानि कि sounding rockets है बावो कहां पे कहां आता है upper atmosphere को read out करने में और weather condition जो IMD करता ही Indian Metallurgical Department weather condition के बारे में जानेगा तो रोहीनी तुम्हारा यही रोहीनी sounding rockets उसको provide करेगा क्योंकि यहीं से तुम्हारा सेटलाइट जाएगा और वहां पर काम करेगा यहीं कि launch pad है यह क्या launch vehicle है जी यह launch vehicle ऐसा launch vehicle है जहां पे solid propellant यूज होगा यहीं कि solid fuel यूज होगा नमब वान तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है इंस्ट्रुमेंट कैरिंग रोके डिजाइन तूब टेक मेजर मेंट्स एंपर सेंटिफिक इसके साथ बहुत सारी इंस्ट्रुमेंट जाएंगे रोकेट जनी के सेटलाइट जा सकते और भी अन्य चीज जा सकते जो कि अपर अट्मसफिर को डिडाउट करेगा इस्टडी करेगा और यहां से नोगो बहुत कुछ पता चलेगा और उसके बाद जख कल्यान के लिए यूस किया जाएगा उसको चाहे आएमड यूस करे उसको क्यों जख कल्यान क्यों नहीं है इंड के पास जटा आ जाएगा फ्ल sub as easy and affordable platforms to test new components and technologies intended for use in launch vehicles and satellites और जो यह sounding rockets जो तुम देख रहे हो यह और भी ज्यादा important है ताकि नए ने components नए ने technology को ठीक है और अच्छे से देखा जा सके और हम calculate कर सके और हम possibility को और बढ़ा सके कि और क्या के use कर सकते हैं देखो सबसे important है कि सो जो सबसे पहले बाबू sounding rocket जो पहला भारत ने जो sounding rocket छोड़ा था वह थंपा जो कि त्रिवेंदरम पूरम जो कहला में तुम्हार 1963 में छोड़ा था ठीक है और यहां से तुम्हारा इंडियन इस्पेस प्रोग्राम स्टार्ट हुआ है यहां पहली बार हमने बड़ा देखो अब सिंपल एक चीज और समझ लो इसका मतलब क्या होता है सौंडिंग रॉकेट मतलब क्या है कि बाबू पहले रिहर्सल कर रहे हो सौंडिंग सौंडिंग रॉकेट तुम्हार ठीक हो गया तब बात में जाकर जी ऐसलबी पी ऐसलबी का बात को सम्झे बात को कि चोटा तरीका है तो सबसे पहला हमने जो इस पस्पेस का काम किया था ओं 1963 में किया ₹ कहां से किया तो देखो पर देको यह पर यहां से फोड़ा थे और हम लोग रेचीह समझे न और जो हम लोग कर रॉन्ध आय सकी यहां से और यहां से हमरा इंडियन स्पेस प्रोगाम सुरू हुआ है 1963 में 1963 में बाब बाद करूं तो कौं से लाल बादू सास्त्री है अब इंडिया यस इन इंडिया औल दे सांडिंग रॉकेट एक्टिविटीज परफॉर्म होते हैं चाकि सेंटिफिक उसको चाहिए मेजर्मेंट चाहिए एक्टिविटीज करना चाहिए यह निका अपर एक्टमस्पेर में जो भी काम होगे इस सभी चीज जो परफॉर्म किये जाते हैं वह रोहिनी साउंडिंग रॉकेट प्रोग्राम के अंदर गत किये जाते हैं एक तरीका है जी पूलते नहीं इस प्रोग में तुम रस्या से लाया और दो साल में वह अपना बना दिया तुम और कैची तो बोला इस रोई स्टार लांचिक इंडिजिनेस की अपना खुद का बनाना सुरू कर दिया सांडिंग रॉकेट नाइप्रम 1965 अन एक्स्पिनियेंस गेंड वाद इम्मेंस वैले इन अप्रि और आद बेहा चला कि solid fuel यानी कि solid propellant technology कैसे और बेहतर कर सके और किस तरह हम space technology को और harness कर सके और बढखा सके उसके लिए तुम launch pad बनाएगा launch vehicle बनाएगा rocket बनाएगा अब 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 हुभी किया है सुम देखो के GSLB PSLB सभी में तुम्हारा solid propellant भी used होता है लिकुट भी होता है, जानेगे उस चिज को, दा सॉंडिंग रॉकेट प्रगाम वस्था बैट रॉक उन वीच लाउंच वेहिकल टेक्नलोजी कुड बीट, इसलिए बाबु यह जो सॉंडिंग रॉकेट बोले न, सॉंडिंग रॉकेट प्रगाम यह क्या है, सॉंडिंग रॉकेट प्रोगाम क्या है, जब पास करोगा, यह बनोंगे तो तुम्हारा उपर जाना हुआ, वाज समझे, तो वही बोला है कि यह क्या कि बैट रॉक है, यानि कि रास्ता है, शुरू का, फॉंडमेंटल्स है, और उसके बाद गजब-गजब का हम लोग के पास वेकल्ट टेक्नोजी, लांज वेकल्ट टेक्नोजी हम बिल्ट की हैं उसके बाद, तो कोई पूछेगा कि रोहिनी, रोहिनी प्रोगाम जो सौंटिंग रॉकेट से रिलेटेड है, वो एक्चुली में बैट रॉप, वो फॉर्डमेंटल से हमाई जितनी भी लॉंच पैड के लिए है, वहां से सुरू हुआ है, 1963 में हम भले ही रसिया समगाए, मात्र दो साल में, 1965 से हमने अपना ही बनाना सुरू कर दिया, यह है मास्टरी, और उसके बाद हमको सॉलिट प्रोपोलेंट टेक्नोलोजी मास्टरी हासिल हो ही गया, और वही आगे जाके बाव चंदरियान तक हम कर देते हैं, आदित्य मिसन का बात कर देते हैं हम लोग, तो गजब की आया ने इस लो, काम तो, अभी और काम दिखेगा तुम लोग को, तो देखो मैंने क्या क्या बताया है तुम लोग को, जो में सेंटर से, विक्रम सांडिंग रोकेट्स के बारे में बताया है तुम लोग को, अब देखो यह उतना ही इंपोर्टेंट है, ठाडवान, लिक्विट प्रोपल्शन सिस्टम, सेंटर, यह एक जगा का नाम है, ठीक है देखो, यह सेंटर है फर डिजाइन और डेवलोप्मेंट लिक्विट प्र अब यह तो सॉलिड प्रोपलेंट जाना यानि कि जो रोही नहीं जो तुमारा प्रोगाम है सांडिंग जो भी रॉकेट प्रोगाम है वह पूरी तरीके से क्या है, फ्यूल, क्क्क्राइब वाला है, अब लिक्विट बाला भी होना चाहिए कि दोनों का उतना ही अब सो समझ में आ गया होगा, देखते रहूं आपके, इड़ा सेंटर फर डिजाइन और डेवलोपमेंट अब लिक्विट प्रोपल्शन स्टेज़ फर इस रोज लांज वेकल्स, और की कंपोनेंट्स अब लिक्विट प्रोपल्शन सिस्टम है डेवलोप्ट है, और जित लिक्विट प्रोपल्शन जो बनेंगे तुम्हारा लिक्विट प्रोपल्शन सिस्टम शेंटर से बनेंगे, अब आते हैं सबसे इंपोर्टन इसरी को बोलते है बाभू जगा का नाम स्रीहरीकोटा, यहीं से बात होगा, बन गया, बंगे, लॉंच वैकल बन गया, अबनें कुछ दोलकु बिल्कुल यह से रिजण ई है कभी क्योंि तुम उसीड होगा जान ले ना तुम हम से इसका हहां बहुत बरीज़न है किंदो कोषप ऊगा है अभी तो कुछ होगा ना रिजन दो बताएंगे कभी क्लास में देखो सतीज धावन इस्पेस सेंटर स्री हरी कोटा देखो इस पेस पोर्ट अफ इंडिया हाँ जैसे पोर्ट होता है है न एरपोर्ट होता है यहां से लॉंच होगा है डिक्ति में फिर्श पोर्वाइडें लॉंच बेस इन्फास्टर्क्ट्टर जब विल्कूल फर दा इंजने इस्पेस प्रगाम जितना भी हमारा इंडियनी स्पेस प्रगाम होगा ओगा वह शो इंफास्ट्रक्टर जो चाहिए तुम को जहां तुम छोड़ोंगे वो तुमको कौन देगा सतीज धबन स्पेस सेंटर स्रीहरी को समझ गया ना तो बहरी इंपॉर्टेंट असेंटर है दो लॉंच पैट से दो जगा दो इंफरस्ट्रक्ट्टर है जहां पर रॉकेट को तुम लॉंच कर सकते हो पीएसल भी को भी और जीए और हुट मैं भी रहता है अभी तब प्रप्रपलंडी जया रहा है अभी तक ते scripture और इंटेंट वह्ता मैं और जहाँ निए प्रिए उतल लिए फी वेसली करने मैं ऑश्टर के बार से यूद्टि सब्से और लिक मुदो क्यों की तूब प inflam सब चीज में बनाने में विश्वास रखता है समझे बात को यहां क्या लिखा है अजो कि पूरी चीज़ पर बेस्ट है तुम्हाना पॉपलेंट बुस्टर्स जो कि जरुवत होगा तुम्हां जी ऐसा क्यों कि बहुत उपर तुमको जाना है समझे तो अब दूसरा देख लो एक और सेंटर देख लो जैसे कि तुमने क्या देखा भी तक मैं बताता हूं फिर से चिकर करता हूं इन्पोर्टरंस्ट सेंटर्स में तुमने जाना अब तुम की इनके नाम को ऑनर करने के लिए ये नाम दिया गया वैं इसको इस रो सेटलाइट सेंटर कहा जाता था पहले इस दलीड इस दलीड सेंटर फर बीदिंग सेटलाइट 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 सेट तुमने क्या कर दिया अप्य बना दिया तो कहीं तो सट्टलइट्ट भी बनाना होगा ना तो सट्टबिद यहाँ पर नेगा इसी को पहले इसे रो सट्लाइट सेंटर बोह दे यहे दर लीड सेंटर पर विल्डिंग सट्लाइट सेंड अभलाप्मिंछ एबलाप है चैटली कमनिकेशन का हो नाइविकेशन के लिए जो आज तुम जी पीएस का देखते हो मेटरलोजी के लिए है जो की इंडियन मेटरलोजी कल डिपार्टमेंट को चाहिए होगा रिमोट सेंसिंग बिना देखे हुए वही लीडार सोनार के कॉंसेप्ट पे है ना इस पेस स चल जाए तुमको की वर बेल्ट के बारें पता चल जाएगा everything ठीक है तो यह सब चीज काम होते हैं यहां पर अब यहां से सुरू हो जाएगा हम लोग का डिफेरेंट टॉपिक लॉंच वैकल सब इस रो समझ में आया यानि कि इस रो का तुम लोग चार देखे के नहीं दे जाना सतीज धवनिश्पेस सेंटर जाना जो स्री हरी कोटा का है उसके वाद यूर राव सेटलाइट सेंटर जाना होप सोप समय में आ गया होगा अब यह जान लो कि पी एसल भी क्या होता है पोलर सेटलाइट लॉंच वैकल वैरी इंपॉर्टेट ना अब इतना कुछ तो प्यार कर दीए अब इसमें क्या होता है तो विलननौ अबूटिञ इसका फ्रेसी देखेंगे रॉट इडिजर अन ये एक्सपैंडीफल एक्सपैंडेबल लॉंचवेकल expendable launch package मतलब या होता है देखो ऐसे खुल के गिर जाना उपर घरा कुल के गर जा जाता है निदेख सेखोडने के लिए तो तुम देखे हो नौ कैसे खुुलता है देखे हो कर नहीं देखे हो उसी को बोलते हैं इंगली एक expendable launch vehicle यानि कि launch vehicle जो खुल जाएगा ताकि ठीक से सटेलाइट वहां से निकल सकते नमर वान पॉइंट PSLV का it means it is a used only once and its components are not recovered for reuse इसका मतलब यह जो polar satellite launch vehicle वह एक ही बार use करते यह reusable नहीं है वही तो मैं बोल रहा हूं समझे और इसका component का भी भी recover नहीं गया सकता है क्यों क्योंकि यह तो space debris बनके रहा जाएगा यह फिर स्पेस्मुक हो जाएगा उतर यह फिर अर्थ पे गिरेगा पता नहीं कहां गिरेगा फ्रिक्शन हो जाएगा जल जाएगा शतम भी हो सकता है समझें बात को तो यह यह फिरेगा नहीं है वान ताम यूज होने वाला लॉंच वैकल है नमबर वाक दूसा देखो दब वेकल्स कंसिस्ट अफ सेवरल स्टेज दड़ डिसकाड़ वान एज अज अगे अटिट अल्टिटूट वो लाकि इसमें बहुत सारी स्टेज इस होते हैं आप जानते हो त को देखे ही होगे तुम लोग अब वीडियो में नहीं तो आज एक बार देख लेना जाके ठीके ना बेट देंगे तुम लोगो लेको पीसल्ब वास्ट डेवलप्ट अब इसका थोड़ा से जैनिसिस देख लेते कब हुआ था पीसल्ब यानिके पोलर सेटलाइट रॉंज कर सके लिए पंडिसिंघ के लिए फंट परे हमें चेंज ला इसके बैकल से प्योंड़ में बैकल Bristol के लिए इमेजिंग के लिए इमेजिंग के लिए था सब्सक्री यह लिए तही बोला जा रहा है कि पीएसल भी जो डैवलोप किया इजरो ने ताकि वह क्या कर सके रिमोर सेंसिंग सट्राइट को लॉंच कर सके इस बैकल से पीएसल भी के बैकल पर कहां पे पोलर अडिवेट्स में क्यों ना हो क्योंकि पोलर वर्ट सब्सक्राइब कुछ मेनिंग होगा तो समझ के देखो ऐस सब्सक्राइब कर देखो क्या किया पीएसल भी कैन ऑल्सो लॉंच स्मॉल सेटिलाइड आप इसका मतलब यह नहीं कि आपके वल पोलर सेटिलाइड लॉंच भैकल है तो पोलर में ही छोड़ेगा यह सबसे इंपॉर्टन चीज है पीएसल वी इन फैक्ट छोटे-छोटे- स्बस्क्राइड नाम उसका वही है मगर इसके पास च्छमता है कि यह चुटे-छोटे-छोटे-छोटे-चोटे-छोटे-छोटे-टो रख सकता है इसलिए बावू कभी-कभी कोईशन यहां पर लोग गरवणा देते हैं लोग को लगता है कि यह पोलर सेटिलाइड के इन्टू जियो इस्टे-ई औरवीत जो इस्टे स्रिशनी एंज गोसिंगों आगए होगा जी अब्छि ने मतारे हमेसा तुमारा कैंहें एंटिना हमेसा फिक्त्राइगा ठीक है क्यूंकि उसका वेस्टू इस डा एक्सन सेंगा प्येइसल वास डेपलोप इंधा अर्ली काहा पर ऩजो भी करम-सराभाई ऍसपेस सेन्टर जो बोले अवी कहां पर तो नुब यह इन उपरhof परイ एतने भी सेन्टर पार चाहिए अगर तुम्हाइ इतने विलाउंज वेकल बनते हैं वहीं पे तुम्हाइं डिजाइन हुआ था यहीं नजी अभी बताए है है नभ्य के धासक में हुआ था अत्री बेंद्रम विधानते भीकरम सारावाइश सेंटर का ति बेंद्रम में तुम्हें का मतलब क्या होता जी कि आए निचे है सबसे इस ट्रमिलाडू का बाट होगा बिलकुल यहीं होगा तो बेंदरम पूरा मीं होगा यहीं वाला पाट है तो अब हो गया यह चीछ पीएसल्व फर्स्ट लॉंच सबसे पहला लगा यह तुमको मानना होगा हम फेल कर गए शुरू में मगर हम ज्यादा कर गें उसको सक्सेसफूली सेकेंड मिस्ट हम कंप्लीट कर लिए एक साल बात 1994 कामियाब हो गया और फूर्थ मिस्ट हमारा सेकेंड मिसंट मिसंट था है फ्रामारा पूर्थ मिसंट नाइंटी-90 सेवन में घर बड़ आ गया यहां उसके बाद यानि की हम 1993 में फेल कर गए और 1997 के बाद 1997 के बाद यह कभी भी पीशे मुड़ के नहीं देखा, PSLB तुमारा, और उसका लगातार 40 टाइम से जड़ा हमने लॉंच किया without failure, तो हम नहीं बोलेंगे कि इसलों ने बहुत बड़ा काम किया है, माहतर आप दो बार फेल हुए, इस पेस में तक कई बार लोग बहुत अनुखा चीज दो, इस पेस, उसमें हमने इतना फते किया है, गर्ब की बात पर, लोग अर्बिट, PSLB स्वाइड ली हो, तो कि यहां बात तूट गया, लोग अर्थ अब तुम लोग यह चीज तुम लोग एक जी जान लेना, देखो इधर, अब तुमको कहा जाना है कि पोलर जो अर्बिट, पोलर अर्बिट, लोग अर्थ अर्बिट भी हो सकता है, पोल का डायक्शन यह है, मां नीचे तरह सकता है, तो जो तुम्हारा PSLB है, कान खुल के सुन लो, जो PSLB जो छोड़े जाते हैं, जिसमें सेटलाइट रखके जो छोड़े जाएंगे, वो हमेशा तुम्हारा लो अर्थ अर्बिट में यूज होता है, मैक्सिमम टाइम, अभी तो बोला जारे है कि छोटा सेटलेट हम जियो स्रणी में भी छोड़ सकते हैं, मां जो वाइडली यूज अधिकतर जो यूज है, वो कहां पी यूज है, लो अर्थ अर्बिट में य बहुत बढ़ा हमने प्तीर मारा है, इसलिए पी एसल्वी को इजरो का वर्क हाउस का जाता है, काम करने वाला घोड़ा, जो इजरो को सबसे ज़्यदा प्रेस्टिज दिया है, वाल्ड में वो पी एसल्वी है, महनती है, क्यों, बबब दो सब दस फॉरंट सेलाइट कर दि समझ गया है, पी एसल्वी यह है, तो समझ लो, जब इतना समझी रहा है, तो यह भी समझी लो, कि पी एसल्वी में क्या क्या होता है, तो इसको समझना पड़ेगा तुम लोग को, पी एसल्वी फॉर स्टेज रॉकेट प्रगाम है, अच चार स्टेज होते हैं, अभी थ्व तुम्हारे जो प्रोपेलेंट हो वह सॉलिड प्रोपोलेंट हो यानि कि सॉलिड फ्यूल हो तो कहां से आएगगा वो जाले लॉकट वाला लिटुड प्रोपेल्सन झेल रगाएग से अबी डिखाएगा तुमको पहले एक समझ लो बस मैं डिटेटेव मता को बढ़न बड़ी जो तुम्हारा PSLB का जो पहला स्टेज होगा वो क्या रहेगा उसमें रॉकेट मोटर वो खुछ सॉलिट प्रोपॉलेंट से चलेगा नंबब वान सॉलिट मतलब यहां पर है पर स्वालिट प्रोपॉलेंट और मोटर क्या है लिक्विड फ्यूल होगा उसमें ठीक है और इसी को हम विकास इंजन बोलते हैं जो कि तुम्हारा क्या है कि लिक्विड प्रोपल्शन सिस्टम सेंटर सिस्टम डेवलप करता है होप समझी आगे आगे आओगा अई विकास इंजन क्योंकि यह सीरीज है यह बनता है जो विका प्रोपल्शन सिस्टम सेंटर जो बोल चुके हैं उसके उपर जाओ यानि कि सॉलिड लिक्विड अब फिर देखो थार्डी स्टेज देखो फिर सॉकिट अब सॉलिड रॉकेट मोटर है तुम्हारा जो कि अपर इस्टेज हाई थ्रस्ट देगा हां उपर वाला क्यूंकि उपर सटेलाइट शुपा हुआ है सबसे हाई सटेलाइट होता है वहां थ्रस्ट देगा क्योंकि जब एट्मोस्फरीक फेस गुजर रहा होगा उपर तो थ्रस्ट देगा ताकि वह फोट पर उसको लगेट अब फोट पर जाटका लाकि वह निकल जाएगा वहां से समझ र उपर है जो अपर मोस्ट स्टेज है तुम्हारा पी है सल भी का वह लिक्विड फ्यूल है याझा लिक्विड प्रकलेंट है तो देखो यहां समझाव बात को यहां पर दो पहला स्टेज सॉलिड है इंजन भी यानिक रोकेट भी तुम्हारा है अब बूस्ट अब भी वह स्टेज में क्या है लिक्विट है लिक्विट इंजिन है जो कि लिक्विट प्रोपलेशन से बना है उसके उपर जाओगे ठाड़ी स्टेज है ठाड़ी स्टेज में फिर सॉलिट प्रोपलेंट है ठीक है इसने को बूस्ट देने के लिए एक्स्टा बूस्ट देने के लिए करें आप फोर्द इस्टेज में क्या हो जाएगा और हाटमेटिक तुम्ह dziर्व प्वस्ट बसक्रवलैंग लिखवा सुर्ट कि भी Arg20 से ओंद आप नीचे चलो और वह ने चलो वह उतना चीज महीं दिया है document क्या नदिया कर तो तुम directors ज्न दे दिया कि Lao आदन गुर् unaware ऐसके ने इसमें हो ठीक है इसमें जितना है में बताता थो कि नहां इस्के बूस्टर एक हो तुम हुआ कोई भुब देख लो इस्टेज तुइश फूर है कि नहीं है टीक है टेको पैलोड फारिंग कि नेए उपर बाला सटेलाइड जो निकालेगा पैलोड फारिंग वहांसे निकलेगा सटेलाइड देख रहे हो सटेलाइड श्री देख हो तुम स्टेज ट्री है यह सब कोले यह से करके दर वाजह इसलिए इसे सब दिया गया है आइगम अच्छे सा नहीं है टीक है गलती कर दिये कि फुन्य वाला डाग्रम यहां भंद से नहीं दिया है एनियूए इसी को समझो हां तो देखो क्या है तुम्हारा इसका बूस्टर होता है तो इसमें कितना बूस्टर बोला जारा उपर फिर से देखो कितना बूस्टर जी एसल्वी में छे बूस्टर है शे बूस्टर के बारे में चीस नहीं देखो छे बूस्टर आप देखो तुम 3D देख लो इसको इस इसमें नजर आ जाएगा पहला तुमारा चार दिख रहे हैं यह च्छे पीछे भी दो है ठीकर यह बूस्टर है और वहां पर मोटर है मोटर के है सॉलिट पर लेंड है उसका देखो तारी स्टेज देखो एफ फूर्थ स्टेज है समझे इस तरह होगा अच्छे से नहीं दिया अच्छा एक समझ लो और समझ में आ जाएगा तो समझे अलग अलग काम कर सके अदेखो तुमको पता चल जाएगा अभी तक क्रेंटली दो ऑपरेशनल भरजन है हमारे पास पी असल भी का दो अलग अलग टाइप के हो सकते पी असल भी पहला क्या है कोर अलोर जिसमें तुम्हारा कोई स्ट्रैप मोटर नहीं है बोले ने स्ट कि मोटर है तो इसमें बूस्टर नहीं है तो दो टाइप के हो सकते जिसमें बूस्टर भी हो सकते छे वाले और मिसिंग हो सकते हैं जो मिसिंग है उसको बोलते कोर अलोर मंतलब कोड है बूस्टर नहीं है तो वही बोला कि दो कोर अलों विदाट एनी स्ट्रेप और मोटर तुम्हारा बिना तुम्हारा उसका बुष्टर का दूसरा क्या कि PSL भी XL यानि कि तुम्हारा क्या extended length extended length का मतलब क्या कि जो booster है अलग से छे extended तुम्हारा booster है समझ्ज मिद्ध आया ना जी अब यानि कि तुम्हारा दो टाइप का PSL का वर्जन हो सकता एक में क्या है बूस्टर हो सकता है एक बस पूर अलोन रहेगा और एक में पूर के साथ तुम्हारा पेडोर्ट शाली तुम्हारा बूस्टर भी रहेंगे इस ट्रैप और मोटर्श भी रहेंगे अब देखो यह जो कन्फिग्रेशन प्रवाइड वाइड तुमको देखने को मिलता है इससे बावू लगबग 3,800 kg का तुम लोग और तॉर्ट में छोड़ सकते हो इतना तुम्हारा केजी का सेटलाइट और इजिए छोटी-छोटी-छोटी-छोटी-छोटी-छोटी सेटलाइट या तो बहुत चोड़ सकते हो तो एक सो चार हमने कैसे किया था यहीं सब कर जित किया था देखो उसका तुम्हारा पोलर अर्विट में तुमको छोड़ना है तो लो और तॉर्ट पे छोड़ना क्या है आसान है पोलर और तार बीडेनिक जादा रहेगा तो उपर जाना है उपर जाएगा तो टाइम लाएगा लो और तुम्हारा उपर जाना पड़ेगा इसके लिए तुम्हारा उसका रिडियूस हो गया यहीं कि आप छोड़ सकते पोलर अर्विट में तुरा उच्छा है और फिर जियो इस्टिस नहीं का बात होगा तो तो कुछ आर उच्छा है होप सो समझ में आ क्यूं कि जितना उपर जाएंगे उतना फियूल भी चाहिए हमको और उतना हमारा कैपेसिटी घटेगा बजन बढ़ेगा नोड़ बजन के बएस हम लो अर्थ अर्विट में ज्यादा छोड़ पाते हैं और पोलर में बहुत कम कर पाते हैं और जियो इस्टिस नहीं में और कम कर पाएंगे तो देखो PSLBC 37 जो तुम्हारा यही बावू लॉंच पैट था जिसमें 104 सेटलाइट को छोड़ा गया था 15 फरवरी 2017 इसलिए थियासिक दिन था वो 15 फरवरी 2017 को अगा जब बाहर देखो तुम्हों हैरान हो जाओगे 104 सेटलाइट में मात्र तुम्हारा तीन इंडिया का थ तुम्हारा पॉरंता इसलिए है एडलाइन बन गया यह बहुत जादा तो जाया मेजर सेटलाइट क्या थे वह सब्सक्राइट तो डी एंडर रेस्ट वर नेनो सेटलाइट इसलिए बोला जारे कि ज़्यादा सेटलाइट 101 तुमको सेटलाइट जो नजर आ रहे हैं और पूरी नैनो सेटलाइट थे नेजिए अन्टाइट का गिलो तेन गेजी का वान गेजी बी हो सकता चोटे चोटे तबीने 104 कर पाओंगे अधर्यस तुम्हारा तेसलिए कापसिटी है एक सो चार तेरे कम कम होगा तो कार्ट जाट तुदी देख लो नच्छे टुदी का इस फिप्ट अब दकार्टो सब्सीजड एफ सटलाइट इवाटो साथ 2 जो है तुम्हारा यह एक प्रगाम है किसके अंदर कार्टो सब्सीजड प्रवाइट सटलाइट में अलग-अलग काम के लिए अलग-अलग सब्से चोड़े गए हैं और अलग-अलग समय जैसे 2015 में एक छ सेटलाइड एक प्रोगामन्ता का आगया उसका इस इंडिया का डुटOS ऩो बुल है दो लिकिसमी की बाशन करने के लिए AD को ठीक से अबजर्ब करने के लिए और तील नाओ सीक्स कार्टोसाइट एड विन लॉंच अई तुम्हाना जो बोले न यह सीरीज है इस सीरीज में हम लोग अभी छे बार हम सट्रेलाइट छोड़ चुके हैं कि एक सीरीज है और अलग अलग साल डिफेंट डिफेंट डिफे यह हम अर्थ का अब्जर्बेशन जान लेंगे अब्जर्बेशन जान लेंगे अनाय चीज हम उसके बारे मियांत रखेंगे यह तुम्हारा PSLV समझे बात को तो करी लेते हैं आज उसको छोड़ देते हैं उसको टाइम रहा नहीं ठीक है तो होपस हो तुम्हों को समझ में आ गया होगा कैसे काम करता है एक्सपेंडिवल कैसे है कैसे खूलता है तो PSLV को कोई बात करें अब को तुमको पूछे कि PSLV का सब से ज़्यादा काम है तो लो ऑर्थ अर्बिट में काम है और जानते हो क्योंकि पोलर उसमें तुम्हारा रेज़ बता हैं तुम्हारा कितना केजी पेलोड बात कर सकता है तो थोड़ा हाइट ज्यदा होने के बज़े से क्या होगा बाभू वह कम करेगा 800 करेगा आई ये जियो इस्ट्रेशनी का बात करे तो और उपर है और मुस्किल हो जाएगा तो उसके लिए भी कुछ साधन होना चाहिए तो उसके लिए साधन है तुम्हारे पास ये सर्फ होगा समझ लेयो कैसे कैसे डिजाइन वह ओप सो तुम था पहले क्लास में मजा मारो को बैठके तो दो क्राइव जैनी क्रॉकेट इंजन हाँ देखो क्राइव द देखो अभी जब तुम लोग लगा अग अगया तो पूरी तरी के जल जाएगा सब नाइट्रोजन का क्या है रिस्ट्रिक्ट करना कंबसं को जानते हो तो अब यहां पर देखो तो क्राइव जैनिक रॉकिड इंजन में क्या है तुम्हारा ये क्राइव जैनिक फ्यूल क् जाना और और ओक्सिडाइजर क्राइव जैनिक फ्यूल है और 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 तो नहीं कि और घृत्रिक्ट है क्रायोंजोनिक फ्यूल जानिक है तुट वह ईंट्यंपरेचर पैश्कों मेंस्यार करके रखना होता है ताकि यह लिक्विड स्थिट्म में आ सकते हैं एक थम कम मैनस स तो क्राइजनिक फ्यूल का यह दिक्कत है और देखो नीचे कम टेंपरेचर में बिलो दारूम टेंपरेचर में रखना बहुत डिफिकल्टास होता है इसलिए फीजर वाला जो भैक्सिन आ रहा था तो उसमें भी देखा था कि बिलो तुमको बहुत नीचे माइनस सेवेंटी क्राइजनिक फ्यूल्स और फ्यूल्स दाट रिक्वायर इस्टोरेचर एट एक्स्ट्रमी लो टेंपरेचर इन ओर तुमको टेंपरेचर में रहा सके इसलिए कम टेंपरेचर में बहुत नीचे बिलो फ्रीजिंग को रहना बढ़ता उसको दाओ फ्यूल और अब किया आकए अकिकत में तुम्हारा गास घ्रस का तुम टेमपरेचर घटा दो लिक्वीट में अब हो जायगा सकता है जेट को डिचार करता है यहां आधा भीलकुल आपल अधिय वाला वाला थीकला थी दोन वी तुमारा गयर्यान ओर नहीं टेंपरेचर में देखो जो की collects buffer मौरूं के लाधे में रखना पड़ता है चातनी कि लिक्उपाइज 우리 घगेस सच अग्योद किया गया सब्सक्राई तुमत में हो तुम्हारा जो है लेकुट है किर चुछ बहुत सारे combination में देखेंगे कि कौन सा oxidizer और कौन सा fuel को combine करे तो ज़्यादा energy देगा बहुत सारे अध्यन हुए research हुए और जब research में जाका पता चला कि सबसे best कोई है तो liquid hydrogen और liquid oxygen जब दोनों को combine करते तो गजब का efficiency देता है इसलिए सबसे acceptable है समझ के बात को ना तो वहीं बोला जाया कि बहुत सारे cryogenic fuel oxidizer combination को देखा गया मजो सबसे best combination है liquid hydrogen और liquid oxygen का वो ज्यादा यूज होता है अब समझो कि oxygen liquefy कब होता है यानि कि oxygen जोगी gas है वो कब liquid में बनेगा तो minus 180 degree Celsius उतना कम इसलिए का सकते हो कि दोनों को क्या करना पड़ता है हमको घटाना पड़ता है तब जाके दोनों को कंबाइन किया आता है और तब वो cryogenic rocket engine को जन्व देता है महां से समझ में आया या तो cryogenic rocket engine देखो तो समझ गए cryogenic engine a very complex system है और समय में आई गया वा तुमको due to the use of propellant क्योंकि जो fuel use होता है क्योंकि extremely low temperature पे होता है बहुत अध्याइब को मुष्किल है इसको करना इसको करना इसको में प्रॉपलेंग करना इस्टोर करना भी बहुत बड़ा इफिकल टास्क है इसलिए इसलिए बोला इट requires complex ground support system like propellant storage कहां पर रखा जाये fuel को and filling system transportation and handling of cryogenic fluids and testing facility यह सभी store करना कहां पर इसको check करोगे testing करोगे यह एक बहुत जटिल प्रॉसेस है तुम्हारा cryogenic rocket engine को देखते हो क्यों complex issues क्योंकि बहुत ही below freezing point रखना पड़ता यह benefits क्या है उसका benefits क्या है बब उड़ेगा भी दुक्या होगा कहां हाजाडेस होगा hydrogen hydrogen oxygen यह बहुत cleaner है वही बोला जाए cryogenic fuels क्या environmentally cleaner है as compared to other rocket fuels क्यों hydrogen कुछ नुक्सान नहीं होगा एक oxygen है तुमारा क्या दिकत है कि दोनों तुम्हारा क्या है अराम चल जाएगा यह में cryogenic fuels है अब देखो यह क्या बोला है cryogenic fuel का higher mass flow rate होता है higher mass flow rate का मतलब क्या होता है कि यह बहुत ज़्यदा efficient होता है यानि कि बहुते मैलेज क्या आता है तुमनों सिंपल टंफम समझें गश्च का मैलेज की टांप से देर्फर प्रोडियूस मौर्ट और ज्यदा थ्रस्ट देता है तुमारा जब इसको इंजन में डाला याता है जब कंबस किया आता है तो नहीं प्रढ़ किया थे यह के तुम्हारा एक सेकेंड में इसका जो माश आता है फ्लो बहुत तगड़ा होता है तगड़ा तो अत्हाइ ओत्राइप ताकत देंगा तो तो नहीं थो आप पर जाएगा इसमेंज दाट इंजिन्स विल्डान फॉर्दर उन इतना एपिसेंट ए तो कम फ्यूल में विद जाएगा आप से यह ब्यूट्य है तुम्हारा क्राइजुनिक फ्यूल का अब देखो नॉज़ नॉन प्लुटेंट से बोले तो है यह इस फिल्ड भी होता है तो कोई रिस्क नहीं है कोई रिस्क नहीं है अपना राम चल जायेगा उदर तुम्हारा क्या है दुसरा क्या ऑक्सिजन आप्स जाएगा इन्वार्यमिंट के साथ वह जाएगा मिल जाएगा देरफोर विल नो नीग तो प्लीन फट्लीन का देखते हो मडीन में कभी-कभी बाव इस फिल् जाते हैं तुम्हारा अभी बहुत सारा ग्यास तुम्हारा वह एच्टु एस राइडर सक्सारा है फ्लीन फॉपाइट जो है फ्लीन फॉपाइट वह जाए तो इतना बुरा हाल हो जाएगा समझें तो कहने का मतलब क्या कि इस से बेस्ट क्या हो सकता है क्राइग इस पील करती है दो और हमान्ते था था कंप्लेक्स इस्सू लॉग क्लीन में जिए कंदर स्टोरा क्राइज करना समझें तो देखो यह क्यों बताया इसलिए इसलिए पताइए क्युंग एशनिक यहां पे यह जोगा जी को नहीं जाते घ्या सल वी कैसे जातें तो गो समझो जी जीय जियो सिंक्रिनस सेटलाइट लांज वैकल जी एसली मैक 2 यह भी एक्सपेंडेबल तुमारा वे लांज वैकल एक खूल जाता है बाबू है ना यह पहली बार लांज किया गया था 2001 में वह कब किया था 1993 में बिल्कुर उसके बाद हमने बहुत किया है ठीक है जी एसली प्रोजेक्ट वाद यह 2001 में किया गया वास सुरू में 1990 में सुरू किये थे अब्जेक्टिव यही था कि जियो सेंक्रिनस में किसी तरह हम लॉंच कर दे अपना काविबिलिटी बरहा दे तुमने माइन है यानि कि 35 786 किलो में सेटलाइट चोड़ तुमने में ठीक है तो विदा अब्जेक्टिव आफ एक्वरिंग अलांच कबाविलिटी अफर जियो सिंक्रन सेटलाइट जी एसली स्टेज यह क्या है ट्री स्टेज वेकल है सॉलिट लिक्विट और क्राइजनिक स्टेज सब्जिए आया है थिर लिक्विट बंढ़ जाएगा वह सब्सक्राइब और सो लिक्विट में किया जा रहा है तो पहला क्या होगा सॉलिट लिक्विट अन्ट रिजोनिक स्टेज देख लो आपको तो फर्स्ट इस के साथ में च करो बच्छे लोग उसके साथ क्या था उस्में तुम्हार पूर लिकूट इस्ट्राइपन बूस्टर वो फॉर वो शिक्स विट था यह लिकुट है डिवर समझ रहो ना समझते जाओ समझे इस्ट्राइब बूस्टर है सथे देखो इसमें विकास इंजने विकास इंजन के बारे में बताएंगे तो नीचे लिखा गया ठीक है बिल्क तुम्हारा लिक्विट और उसका थर्ड इस्टेज होगा वह क्राइब अपर इस्टेज बोलते हैं उपर बाला देखो उसमें क्या होगा थर्ड इस्टेज यूजस इंडिशनी डेवलप क्राइब इन्जिन हमने खुद भात में खुद बनाया है इसका नाम है C 7.5 नाम है जो की developed हुआ है तुमारे किस प्रोजेट के अंतरगात cryogenic upper stage project के इंदरगात समझे प्रोजेक चलता है जी और तुमारा रोट तुमारा ये cryogenic engine 7.5 है इस इंडिया फ्रस्ट cryogenic engine है पहला engine है जो की developed कोन किया है liquid propulsion system किया क्यों आकिन लिक्विटी है इस है लिक्विटी क्यों ज से को समझ में आ रहा हो गां तुम लोग को बीकास इंजन के युदि इन सबने सब्सक्राइब नाथ पी ऑंती首 Druid तुम्हारा इसमें भी सेकेंड मला में लगा है यानि कि बहुत जगा इसका यूज है समझे में भी इसका यूज है तो देखो इसका थोड़ा बैरेंट देख लो पढ़ेंगे आने वाले समय में कि जीए सल्वी रॉकेट यूजिंग रॉसियन क्राइजनी की स्टेज अर्डे स्टेज का यूज हुआ था उसको जीए सल्वी मैक वान कहा जाता है वाइल भरजर यूजिंग इंडिजिनियस अजो इंडिजिनियस हमने क्राइजनी का अपर इस्टेज बनाया है ना जो कि लिक्विट प्रोपरजन सिस्टम से आया है बन के उधर से वह हमारा जीए सल्व मैक 2 है समझ गये ना मैक 2 और मैक 3 क्या होता है यही समझ आवान क्या होता है तो जी सैट 9 तुमको जो दिखता है यह साउथ एस एसें सटलाइट है यह पूरी तरीके से इसी पर बेश्ड है जहांपे तुम्हारा क्राइजनिक इंजिन हमारा कुटका है इसी को साक सेटलाइ हो ठीक है छोड़ दो इस पर बहस नहीं करना है ठीक है आप इसमें कोई सनी नहीं है पाकिस्तान इसलिए नहीं कि वह अलगी गाना-गाता है इसलिए सट्रलाइट पर लॉंच किया गया था फिप्त में 2017 को और जब 18 साख समीट हुआ था तुम्हारा नेपाल में 2014 में तो हमार है जो इंडियन प्राइम मिनिस्टर है ठीक है उन्होंने बोला था कि आईडिया आप सट्रलाइट सबीन दे नीट सब साख निजन यह बहुत जलूरी है इस तरह का सट्रलाइट ताकि साख का जो इक्छा और अखांचा वो पूड़ा हो सकेगा इं टरप सब कमिनिकेशन इ जिसे निसार को हुआ था अमफान आया था याद करो सब आएमडी का काम है अफगानिस्तान बंगलादेश भूटान मालदिप्स नेपाल और स्रिलंका यूजर सब इस सेटलाइट जो बाव यह साख सेटलाइट है यह सौथ इस सेटलाइट है एक है जी इस सब एकी चीज है यह अभी कौम से कंट्री यूजर करते हैं पाकिस्तान चोड़के जो साख का नेशन है जितने भी है अफगानिस्तान बंगलादेश भूटान मालदिप्स नेपाल स्रिलंका ठीक है और उसको बाव यह सेटलाइट का बात हुआ सेटलाइट का नाम क्या जी सेट जियो सेंक् नाम है जी सेटलाइट लास्ट में खतम तो होई गया देख लो बताएं बूस्टर होगा चार बोले इसमें पीछे भी है तो यह एस्ट वूस्टर है अभी नेक्स प्लास में जानेंगे देखो विकास इंजन है कि नहीं है उसके उपर विकास इंजन तुम लोंको दिख रह ठीक है उसको L110 भी बोलेंगे मैं बताऊंगा कल की क्लास में नेक्स क्लास में उसका क्राइजनिक इंजन है उसके बाद और उसके बाद तुम्हारा वहां पे हील्ड़ सील्ट है वहां पर टेस्ट और वहां से सैटलाइट छोड़े जाएंगे ज़गो यह वही चीज है L110 क कल के क्लास में जानेंगे यह S200 स्टेज क्या होता है S25 स्टेज क्या होता है and so on यह कल के क्लास में जानेंगे next class में last भी देख लो diagram that's it for today